किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं आपका किसान दोस्त विजय मौर्य और आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल No1kheti baadi। किसान भाई आज के इस वीडियो में हम फुल डिटेल में बात करने वाले हैं कि खेती में फिटकरी के क्या-क्या फायदे होते हैं और इसका इस्तेमाल हमें किस तरह से करना चाहिए, यानी फिटकरी का उपयोग फसलों में ड्रिप की सहायता से करना चाहिए या आप खुले पानी में फसलों को दे रहे हैं तो खुले पानी में इसका इस्तेमाल किस तरह से करना चाहिए, स्प्रे करना चाहिए नहीं करना चाहिए, खेती में इससे क्या-क्या फायदे हो सकते हैं तो क्या नुकसान हो सकते हैं और फसलों में फिटकरी का उपयोग किस बेसिस पे करना चाहिए, यानी फसलों में फिटकरी का उपयोग एक कीटनाशक की तरह यूज कर सकते हैं या एक फंगिसाइड के तौर पर यूज कर सकते हैं या एक फर्टिलाइजर के तौर पर यूज करना चाहिए नहीं करना चाहिए। किसान भाई अगर आप लोग भी अपनी फसलों में फिटकरी का उपयोग करके कम खर्च में अच्छा रिजल्ट लेना चाहते हैं तो आज की यह वीडियो कंप्लीट जरूर देखिएगा, क्योंकि आधा अधूरी जानकारी हमेशा मुसीबत में ही डालती है। तो जो भी हमारे किसान भाई बंधु इस चैनल पे पहली बार आए हैं या अभी तक जिन किसान भाइयों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि आप लोगों को ऐसे ही Kheti Baadi से संबंधित सही सटीक व व्यवहारिक जानकारियां समय समय पे मिलती रहे। आइए वीडियो को स्टार्ट। किसान भाई पहले बात करते हैं फिटकरी। फिटकरी एक क्रिस्टल की तरह होती है जो देखने में इस टाइप की होती है और इसमें पोटेशियम, एल्युमिनियम और सल्फर सल्फेट रूप में पाया जाता है। अब बात करते हैं कि खेती में फिटकरी का उपयोग हमें किस कंडीशन में करना चाहिए। तो पहला कंडीशन ये है किसान भाई कि यदि आपके खेत की मिट्टी का पीएच मान ज्यादा है यानी हाई है, सात से ऊपर है, उस कंडीशन में आप लोग जो है फिटकरी का उपयोग कर सकते हैं। मिट्टी के पीएच मान ज्यादा होने की स्थिति में किसान भाई अगर आप लोग अपनी फसलों को जो भी न्यूट्रिशन देते हैं यानी खाद एवं उर्वरक का इस्तेमाल करते हैं अपनी फसलों के लिए, वह खाद एवं उर्वरक जो है वह मिट्टी में फिक्स हो जाते हैं। पौधे एवं फसलें की जो जड़ें होती हैं मिट्टी से पर्याप्त मात्रा में जो है पोषक तत्व अवशोषित नहीं कर पाती हैं, जिससे फसलें कमजोर रह जाती हैं और उत्पादन क्षमता काफी ज्यादा प्रभावित देखने को मिलता है। इस कंडीशन में किसान भाई यदि आप लोग फिटकरी का उपयोग करते हैं तो फिटकरी में एल्युमिनियम पाया जाता है, जिसकी वजह से यह मिट्टी के पीएच मान को बहुत ही जल्दी कम करता है यानी सामान्य करता है, जिसकी वजह से खेत में पहले से पड़े पोषक तत्वों को फसलों की जो जड़ें होती हैं वह ज्यादा मात्रा में पोषक तत्वों को अवशोषित करती हैं, जिससे पौधों में अधिक मात्रा में जो कल्लों का फुटा होता है उनमें बढ़वार होता है और उनमें अधिक मात्रा में पैदावार होता है। ऐसे में किसान भाई यदि आपके खेत की मिट्टी का पीएच मान ज्यादा है तो आप लोग फिटकरी का उपयोग करके बहुत ही कम खर्च में अपने खेत की मिट्टी के पीएच मान को सामान्य कर सकते हैं और फसलों से पहले की अपेक्षा बेहतर उत्पादन ले सकते हैं। ये तो किसान भाइयों था पहला दूसरा कंडीशन ये है किसान भाई, पानी का हाई टीडीएस।
कंडीशन।
किसान भाई, यदि आप लोग अपने फसलों की सिंचाई ऐसे पानी से करते हैं जिसका टीडीएस ज्यादा है, यानी पानी खारा है, तो ऐसे पानी से खेत की सिंचाई करने से किसान भाइयों आप लोग जो फसल में अपने खाद एवं उर्वरक का प्रयोग करते हैं वह फसलों की जड़ें जो है वह अवशोषित नहीं कर पाती हैं। ऐसे पानी से खेत की सिंचाई करने से खेत में पोषक तत्व जो है वह फिक्स हो जाते हैं। उस कंडीशन में भी किसान भाई अगर आप लोग फिटकरी का उपयोग करते हैं तो आप लोगों को बहुत ही बेहतर रिजल्ट देखने को मिलेगा। फिटकरी का उपयोग करने का जो तीसरा फायदा है वह है कीटनाशक। किसान भाई आप लोग फिटकरी का उपयोग एक कीटनाशक के तौर पर भी यूज कर सकते हैं। यदि आपकी फसलों में, पौधों में दीमक का अटैक हो रहा हो, उस कंडीशन में किसान भाई आप लोग जो फिटकरी का उपयोग करके दीमक जैसे कीट को आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा किसान भाई आप लोग जो है चींटी, लाल चींटी जैसे कीट को जो है फिटकरी का उपयोग करके फसलों में, पौधों में उसका आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। खेती में फिटकरी के उपयोग करने का जो चौथा फायदा है वह है फंगिसाइड। किसान भाई आप लोग फिटकरी का उपयोग अपनी फसलों में, पौधों में फंगिसाइड के तौर पर भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सल्फर सल्फेट रूप में पाया जाता है और सल्फर का काम होता है पौधों और फसलों को फंगी जनित रोग से बचाना। इस कंडीशन में किसान भाई यदि आप लोगों के फसलों में, पौधों की जड़ों में जो है वह फंगस लग रहा है, उसमें सड़ गलन की समस्या आ रही है, उस कंडीशन में किसान भाई आप लोग जो है मात्र फिटकरी का उपयोग करके इन सारी समस्याओं को दूर कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि किस कंडीशन में हमें अपने खेत में फिटकरी का उपयोग नहीं करना चाहिए। तो पहला कंडीशन ये है किसान भाई कि यदि आपके खेत की मिट्टी का पीएच मान पाँच है या पाँच से कम है तो उस कंडीशन में फिटकरी का उपयोग ना करें, अन्यथा आप लोगों को बुरा प्रभाव देखने को मिल सकता है। दूसरा कंडीशन ये है किसान भाई, यदि आप लोग अपने खेत की सिंचाई नहर के पानी से, नदी के पानी से या बारिश के पानी को स्टोर करके अपने खेत की सिंचाई कर रहे हैं तो उस कंडीशन में आप लोग फिटकरी का उपयोग बिल्कुल भी ना करें, अन्यथा आप लोगों को बुरा प्रभाव देखने को मिल सकता है। किसान भाई अब बात करते हैं कि हमें अपनी फसलों में और पौधों में फिटकरी का उपयोग किस तरह से करना चाहिए और कितनी मात्रा में करना चाहिए। किसान भाई हम आप लोगों को बताते चलें कि यदि आप लोग अपने फसलों की सिंचाई, पौधों की सिंचाई ड्रिप की सहायता से कर रहे हैं तो आप लोगों को अपने फिटकरी का जो है वह चूर्ण बनाकर पानी में घोल लेना है और उसके बाद किसान भाई आप लोगों को ड्रिप की सहायता से जो है पौधों और फसलों में दे देना है।
वहीं दूसरी तरफ किसान भाई अगर आप लोग जो है खुले पानी में यानी खुले खेत में फसलों की सिंचाई कर रहे हैं तो उस कंडीशन में किसान भाई आप लोगों को अपने फिटकरी का जो है किसी सूती कपड़े में यानी जूट के बोरे में जो है बांध लेना और मेन नाली में यानी जिस नाली से आप लोग पूरे खेत की सिंचाई करने वाले हैं उस नाली में किसान भाई आप लोगों को फिटकरी को जो है जूट या सूती कपड़े में बांध कर रख देना है। इससे किसान भाई आप लोगों की जो फिटकरी है वह धीरे धीरे घुलेगी और इसका पूरा कंटेंट जो है वह खेत में फैल जाएगा, यानी पौधे की जड़ जड़ तक फैल जाएगा, जिससे पौधे का अच्छी तरीके से ग्रोथ होने के साथ साथ किसान भाई आप लोगों के पौधों में बहुत ही अच्छा जबरदस्त फायदा देखने को मिलेगा। अगर किसान भाई इसके प्रति एकड़ डोज की बात करें तो यदि आपके खेत की मिट्टी जो है वह छह से सात के बीच में है तो प्रति एकड़ आप लोगों को एक किलो फिटकरी लेना है। वहीं दूसरी तरफ किसान भाई यदि आप लोगों के खेत की मिट्टी का पीएच मान जो है वह सात से ऊपर है तो प्रति एकड़ जो है आप लोगों को जो है वह दो केजी फिटकरी लेना है। किसान भाई ये थी खेती में फिटकरी उपयोग करने की कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां। उम्मीद करते हैं वीडियो में दी गई जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर आप लोग इसी तरह की और भी एक्सपेरिमेंटल वीडियो देखना चाहते हैं तो आज ही हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। किसान भाई आज की वीडियो में बस यहीं तक, फिर मिलते हैं किसी एक नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय जवान जय किसान।